Justice या इनजस्टिस, ये सब हमारे न्यायालय तय करते हैं, जिन्हें धरती पर भगवान का दर्जा दिया जाता है। और ये जो न्याय व्यवस्था है वो इस धरती पर रह रहे आम आदमी के लिए बनाई गई है ताकि उन्हें इंसाफ मिल सके। ऐसे में bilkis bano case को जब भी हम याद करते हैं तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि उस केस की कहानी बहुत ही दर्दनाक और शर्मनाक है। जैसा कि आप जानते हैं, रिपोर्ट्स के मुताबिक उस केस में bilkis bano के साथ ब्रूटल गैंग रेप हुआ और साथ ही उनके 14 एक्सटेंडेड फैमिली मेंबर्स की बेरहमी से हत्या भी कर दी, जिसमें एक 3 साल की मासूम बच्ची भी थी। हाल ही में अगर रिपोर्ट्स की माने तो इस केस में जो Convicts थे उन्हें 75वें इंडिपेंडेंस डे के दिन रिहा कर दिया गया है। ऐसे में अगर सोर्सेस की माने तो जो रिमिशन ग्रांट किया गया था 11 Convicts को bilkis bano case में, उसे कंडेम किया जा रहा है, क्योंकि जहां हम आज महिलाओं को एक अलग दर्जा देने की बात करते हैं और साथ ही उनकी सुरक्षा, उनकी रिस्पेक्ट सोसाइटी में बनाने के लिए बहुत ज्यादा ही महत्वपूर्ण कदम उठा रहे हैं, ऐसे में bilkis bano के Convicts की रिहाई काफी बड़े सवाल खड़े कर रही है। जिस देश में हम अपने न्यायालय के डिसीजंस को सर्वोपरि मानते हैं, वहां bilkis bano case में, जो कि एक महिला के साथ ब्रुटैलिटी का जीता जागता उदाहरण है, जहां पर रिमिशन ग्रांट कर दिया गया उन 11 Convicts को जो कि गिल्टी पाए गए थे, इस पर सब तरफ से बनी चुप्पी पर बहुत बड़े सवाल खड़े कर रहा है। अगर पारदर्शिता से होगी कार्रवाई तभी देश के जनहित में होगी सच की सुनवाई। ये थी the true Hunt channel की रिपोर्ट, और ऐसी खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए the true Hunt से। देखते रहिए the true hunt, for the people, by the people.